बच्चों अब तक हमने क्रिया विशेशन के दो भेद पढ़े अब आगे बढ़ते वे हम क्रिया विशेशन के तीसरे भेद को पढ़ेंगे अब क्रिया विशेशन का तीसरा भेद है कालवाचक क्रिया विशेशन तीसरा भेद है कालवाचक क्रिया विशेशन बचों मैंने आपको जैसे इसके पूरुव बताया है आपको इसके भेद उसकी परिभाषा के साथ क्लास्वर्क में लिखने हैं अब पहले बचों हम लोग ऐज यूज्वल इसकी परिभाषा पढ़ेंगे व्याख्या पढ़ेंगे इसकी इसकी व्यक्ष़ इस प्रकार है जो क्रिया शब्द गर्या के घटीत स्थान या करने के समय का बोध कराते हैं उन्हें काल वाचक क्रिया विशेशन कहते हैं मैं दुबारा दोरा रहा हूँ बच्चों जो क्रिया शब्द क्रिया के घटित स्थान या करने के समय का बोध कराते हैं उन्हें काल वाचक क्रिया विशेशन करते हैं अब यहाँ पर बच्चों इस काल वाचक क्रिया विशेशन के नाम में ही इसका अर्थ छिपा हुआ आपको नज़र आएगा अब काल का अर्थ क्या होता है बच्चों आप में से बहुतारणशी विद्यार्थियों को इसका अर्थ पता होगा काल काल याने समय वक्त ताइं अब यहाँ पर इस शब्द में ही अर्थ चिपा हुआ है काल वाचक वाचक क्याने उसका बोध कराने वाला समय का बोध कराने वाला वह क्रिया विशेशन का शब्द जिसे हम काल वाचक ग्रिया विशेशन कहते हैं अब यहाँ पर बच्चों इस परिवाशा में जो क्रिया के शब्द आपको नजर आएंगे वह स्थान अथवा समय का भी बोध करा सकते हैं क्रिया के घटित स्थान या करने के समय का बोद कराते हुए शब्द अगर आपको नज़र आए उन्हें हम कालवाचक क्रिया विशेशन के पद कर सकते हैं अब जैसे पहला उदहरन आपको यहां नज़र आएगा वह दिन भर पढ़ता रहता है पहला वाक्य है बच्चों वह दिन भर पढ़ता रहता है इस संपूर्ण वाक्य में बच्चों हम लोग व्याकरण के अनेक विशेश पढ़ सकते हैं अब इस वाक्य में आप से मेरा प्रश्चन है इस वाक्य में सर्वनाम का शब्द कौन सा है बिल्कुल सही है आप मेंसे कएकों ने जवाब सही दिया वह यह शब्द सर्वनाम का है वह यह शब्द अंग्रेजे में अगर कहें तो इसे प्रोनाउन कहा जाता है तो इस वाक्य में एक क्रिया हो रही है कौन सी क्रिया हो रही है कार्य कौन सा हो रहा है कार्य हो रहा है पढ़ने का रीडिंग अंग्रेजे में कहा जा सकता है तो यहाँ पर कोई एक व्यक्ति है जो पढ़ने का कार्य करता है अब वह व्यक्ति पढ़ने का जो कार्य कर रहा है कैसे कर रहा है तो वह शब्द हमें समझाता है वह शब्द है दिन भर कोई विक्ति पढ़ तो अवशरा है किन्तु कब तक कहां तक पढ़ता है वह शब्द है दिन भर तो दिन भर यह शब्द क्रिया विशेशन के अभ्यास में काल वाचक का एक शब्द हुआ तो काल का बोध कराया दिन भर ने तो इस वाक्य में दिन भर यह कालवा चक्रिया विशेशन का पद हुआ अब दूसरा उधारन हम लोग लेंगे बचों वह है वह अभी अभी आया है वाक्य है वह अभी अभी आया है इस दूसरे उधारन में हम कह सकते हैं अभी अभी यह शब्द आने के कार्य के बारे में हमें समझा रहा है कोई कार्य हो रहा है उस कार्य के बारे में वह समझा रहा है वह व्यक्ति कब आया यह शब्द समझा रहा है अभी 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 शब्द ने हमें काल का बोध कराया समय का बोध कराया इसलिए इसे कालवाचक क्रिया विशेशन का अभ्यास कहा जाता है अब तीसरे उधार्ण की ओर हम लोग चलें वह है राजू हर रोज आराम करता है राजू हर रोज आराम करता है इस संपूर्ण वाक्य में बचों प्रथम जो शब्द है वह व्याक्रण में सर्वनाम के साथ साथ उपर के वाक्य में हमने देखा सर्वनाम का शब्द आया था वह अब इस वाक्य में राजू यह एक नाम का शब्द है नाउन राजू आराम करता है यह वाक्य सर्विस सामाने हो सकता है किन्तु राजु आराम तो आवश्य करता है किन्तु कितने वक्त तक कितना समय करता है कब करता है इसका बोद कराया हर रोज ने तो हर रोज इन शब्दों ने आपको काल का समय का बोद कराया इसलिए हर रोज यह कालवा चक्रियाविशेशन का भेद हुआ तो चौथा अंतिम उधान इस तरह से है इसमें उसने अधिक मेहनत की है वाक्य है उसने अधिक मेहनत की है कोई एक वेक्ति है उसने मेहनत की है अधिक जो शब्द है वह आपको उस काल का बोध करा रहा है अधिक यह शब्द आपको उस वेक्ति के मेहनत के बारे में जानकारी दे रहा है उसने कितनी मेहनत की उसने अधिक मेहनत की तो अधी यह अभ्यास अथवा यह शब्द कालवाचक क्रियाविशेशन का कहलाता है तो बच्चों आपने अब तक तीन भेद पड़े तीस सा भेद रहा कालवाचक क्रियाविशेशन उसकी परिवाशा पड़ी उसके चार उधारन भी पड़े अब पहले वाक्य में आपने देखा दिन भर यह शब्द कालवाचक का रहा दूसरे में अभी अभी यह शब्द कालवाचक का भेर रहा तीसरे में हर रोज यह कालवाचक का बोध कराने वाला शब्द रहा और चोथे में अधी के यह शब्द कालवाचक का रहा तो इस प्रकार हम कर सकते हैं कालवाच क्रिया विशेशन के उधारन इस प्रकार वाक्य में छिपे होते हैं हमें विभिन्द उधारनों के जरिये इसका भ्यास करना चेए जिससे की हम अच्छी तरह से इसका भ्यास पढ़ पाएं और समझ पाएं बच्चों आज हम क्रिया विशेशन से आगे वड़ेंगे चौता भेद क्रिया विशेशन का चौता भेद हम आज पढ़ने जा रहे हैं तो चौता भेद है परिमान वाचक क्रिया विशेशन चौता भेद है परिमान वाचक क्रिया विशेशन अब जैसे हमने प्रथम जो भी भेट पड़े उनमें अर्थ उसका समझा उसी प्रकार इसका भी अर्थ समझे इसके नाम में ही इसका अर्थ छिपा हुआ है परिमान प्लस वाचक इसका शब्द भेद इस तरह से होता है देखिएगा परिमान प्लस वाचक जो शब्द परिमान का बोध कराए वह क्रिया विशेशन इसे ही परिमान वाचक क्रिया विशेशन कहा जाता है अब परिभाशा पढ़ेंगे बच्चों प्रथम आप भ्यान दीजीगा परिभाशा पर परिभाशा इस प्रकार है जो विशेशन किसी वस्तू की नाप तोल या मात्रा का बोध कराते हैं वे परिमान वाचक क्रिया विशेशन कहलाते हैं जो विशेशन किसी वस्तू की नाप तोल या मात्रा का बोध कराते हैं वे परिमान वाचक क्रिया विशेशन कहलाते हैं अब इसमें बच्चों कई एक शब्द इस्तेमाल हुए हैं वो है नाप तोल या मात्रा अब नाप तोल और मात्रा ये शब्द आप संदरवानुसार पढ़ते ही हो नाप ना तोलना या मात्रा का अभ्यास हम करते ही हैं अब उसी प्रकार अगर इन तीनों में कोई एकाद वाक्य शब्द आपको नज़रा है तो उन्हें हम परिमानवा चक्रिया विशेशन कह सकते हैं अब जैसे कहते हैं आपको पता है बच्चों की उधारन पढ़ने का वक्त है उधारनों के साथ इसे हम समझेंगे पहला वाक्य है उसने बहुत आटा लाया वाक्य है उसने बहुत आटा लाया बच्चों आगे बढ़ने से पूर्व मेरा एक आपके लिए प्रश्ण है वह है इस वाक्य में सर्वनाम का शब्द कौन सा है इस वाक्य में सर्वनाम का शब्द कौन सा इस्तिमाल किया गया है बिल्कुल सही हुआ है उसने यानि उसने शब्द के पीछे कोई एकाद व्यक्ति है किसी एक व्यक्ति ने आटा लाने का कारे किया है अब जो आटा उसने लाया है वो कितने पैमाने पर लाया है किसी एक विक्ति ने आटा तो लाया किंदू कितनी मात्रा में लाया यह शब्द है बहुत बहुत शब्द ने आपको समझाया कि उसने बहुत आटा लाया अब दूसरा वाक्य हम लोग लेंगे वह है पहलवान ने लीटर भर दूद पिया दूसरा वाक्य है पहलवान ने लीटर भर दूद पिया तो यहां पर है एक और है पहलवान दूसरी और है दूद तो पहलवान दूद पीने का कारे कर रहा है अब पहलवान जो है वह जो दूद पी रहा है कितनी मात्रा में दूद उसने पिया यह हमें लीटर यह शब्द समझा रहा है पहलवान ने तो दूद पी लिया किन्तो कितना दूद पिया यह लीटर यह पद हमें समझा रहा है तो व्याकरण का अभ्यास में लीटर भर यह शब्द परिमान वाचक्रिया विशेशन का पद हुआ इस लीटर भर ने हमें समझाया कि किसी एक व्यक्ति ने किसी एक पहलवान ने दूद तो पिया वह कितना पिया तो वह है लीटर भर बच्चो आपको ये अभ्यास समझ में आ रहा हो तो इस तरह से हम इसे पढ़ सकते हैं अब तीसे उधान की ओर हम लोग मुड़ेंगे वह है मोहन ने दुकान से कम चीजे लाई वाके है मोहन ने दुकान से कम चीजे लाई अब मोहन आपको पता ही है बच्चो मोहन व्याकरण में सद्निया का शब्द है मोहन ने दुकान से कई एक चीजे लाई है वो कितनी लाई यह शब्द कम यह हमें बता रहा है मोहन ने जो दुकान से चीजे लाई है वो कितनी लाई कम यह शब्द हमें संबोधित कर रहा है अत्वा समझा रहा है इसलिए व्यक्रण अभ्यास में क्रिया विशेशन के इस अभ्यास में कम यह शब्द परिमान वाचक का शब्द कलाता है क्योंकि इस शब्द ने आपको मातरा का बोध करवाया मोहन ने कितनी चीजे लाई यह समझाया इसलिए कम यह परिमान का पद हुआ अब चोथे उधान की ओर चलेंगे बच्चों वह है मेरा मित्र बहुत पढ़ाई करता है वाक्य है मेरा मित्र बहुत पढ़ाई करता है इस वाक्य में बच्चों मेरा यह आपको पता ही है मेरा यह सर्वनाम का शब्द हुआ इस मित्र ने पढ़ाई की है कितनी पढ़ाही की है कितनी पढ़ाही वह करता है तो शब्द है बहुत बहुत इस शब्द ने आपको मात्रा का बोध कराया परिमान का बोध कराया कोई एक मित्र पढ़ाही तो आवश्य करता है किन्तु कितनी मात्रा में वह करता है वह बहुत नामक शब्द ने हमें संबोधित किया तो व्याकरण अभ्यास में बहुत ये परिमान वाचक्रिया विशेशन का शब्द हुआ तो बच्चो इस तरह से हमने विभिन उधारन पड़े पहले वाक्य में हमने देखा वह शब्द था बहुत दूसरे वाक्य में हमने देखा परिमान वाचक्रिया विशेशन का शब्द रहा लीतर भर तीसरे वाक्य में कम और चोथे में बहुत इन शब्दों ने आपको परिमान विशेशन का बोध कराया तो इस तरह से ही अलेको अलग भी शब्द हैं बच्चों अगर वाक्य के दोरां आपको ये पढ़ने मिले तो तुरंत आप समझ जाए कि यह वाक्य जो है इस वाक्य में इस्तेमाल हुए ये जो निम्न शब्द मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ अगर आपको नजर आए तो तुरंत लिख दीजिए अथो आप बताईएगा कि ये परिमान वाचक्रिया विशेशन के शब्द हैं अब वे कौन से हैं थोड़ा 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 अत्यंत अत्यंत अधिक अल्प अल्प केवल केवल प्रायह प्रायह अनुमानत ह अनुमानत ह ये आदी शब्द आपको अगर वाक्य में पढ़ने मिले तो उन्हें रेखा की करके आप बता सकते हो समझा सकते हो कि ये परिमान वाचक्रिया विशेशन के शब्द है बचों तो हमने अब तक व्याकरन का एक अध्य है जिसका नाम रहा क्रिया विशेशन उसक अभ्यास किया अब आगे बढ़ने का वक्त है बचों अब अभ्यास का वक्त है अब हम लोग अपनी क्लास वर्क में इस क्रिया विशेशन से जुड़ेवे अभ्यास के विभिन उधान अभ्यास के तोर पर लिखेंगे अब आपको करना क्या है बचों मैं आपको समझाता कि आप अपनी classwork खोलेंगे और classwork में ये प्रश्ण और उसके साथ जुड़ेवे विभिन उधारन लिखेंगे तो प्रश्ण मैं आपके लिए एक नहीं दो बात दोहराता हूँ और उससे सूचना अनुसार आपको अपनी classwork में प्रश्ण और उत्तर दोनों लिखने है अब प्रश्ण इस प्रखार है बच्चों निम्न लिखित वाक्तियों में से क्रिया विशेशन रेखांकित करके उनके भेद लिखे अब आप प्रश्ण इस तरह से है निम्न लिखित वाक्तियों में से क्रिया विशेशन रेखांकित करके उनके भेद लिखे अब बच्चों दो तीन शब्द हो सकता है आपके लिए नए हो निम्न लिखित अब निम्न लिखित क्या होता है बच्चों निम्न लिखित याने नीचे लिखे गए नीचे लिखे गए, नीचे लिखे हुए वाक्यों में से जो वाक्य हैं, उन वाक्यों में क्रिया विशेशन रेखांकित करके, रेखांकित और एक नया शब्द आया बच्चों, रेखांकित, रेखांकित याने रेख प्लस अंकित, याने उन शब्दों को आपको अंडरलाइ करना है उनको रेखांकन करना है उनको पहचान कर आप अंडरलाइन कीजेगा इन क्रिया विशेशन के शब्दों को रेखांकित करो और उनके भेद लिखे उनके भेद लिखे यानि उनका नाम आपको सामने लिख देना है हमने जैसे जिस प्रकार चार भेद पढ़े उन चार भेदों का भ्यास आपने अच्छी तरह से किया तो यहाँ पर बच्चों आपके सामने दस वाक्य नजर आ रहे हैं इन वाक्यों को आप अपने नोट बुक में लिखेंगे अपनी क्लास वर्क में लिखेंगे और इन वाक्यों में छिपे हुए क्रिया विशेशन के शब्द आइडेंटिफाई करो पहचानों रेखांकित करो और उसका भेद उसके सामने लिखो अब पहला वाक्य मैं दोरा रहा हूँ रवी अच्छे स्वभाव का है वाक्य इस तरह से है रवी अच्छे स्वभाव का है दूसरा वाक्य वच्चों महेश बिहार जा रहा है तीसरा वाक्य है गवरो यहां रहता है चोथा वाक्य है संगीता प्रती दिन पढ़ती है पांच्छों वाक्य है पक्षी पंक फड़ पढ़ाते उड़ गए चटा वाक्य है नेहा मीठा बोलती है सांत्वावा क्य है खिलाडी दौरते दौरते गिर गया सांत्वावा क्य है खिलाडी दौरते दौरते गिर गया अंट्वावा क्य है वाहन अचानक रुग गया वाहन अचानक रुग गया नौवावा क्य है बाग गुफा के अंदर है और दौरते गाओं के उस और नदी बहती है तो बच्चों आपके सामने इस प्रकार दस वाक्य नज़र आएंगे उन वाक्यों में आपको प्रथम शब्द पहचानने है उन क्रियाय विशेशन के शब्दों को पहचान कर उसके भेद लिखने है तो आप अपनी नोटबुक साथ रखिए उसके जो भेद आपने पढ़े उसकी परिभाशा भी आपके साथ है उसके विभिन्न उधारन भी आपके साथ है उसका सहरा लेते हुए आप इसन के उत्तर अपनी क्लास वर्क में लिख सकते हो जितने ज्यादा उधारन आप पढ़ेंगे बच्चों उतना ही अच्छा भ्यास आप आने वाले दिनों में कर सकोगे आप उतनी ही अच्छी हिंदी बोल पढ़ और लिख पाएंगे बच्चों इस प्रकार बच्चों हमने आज तक क्रिया विशेशन और उसके भेड उसके विभिन उधारन पढ़ेंगे धन्यवाद सुपर लुडिये अच्छी कि अच्चों ज‍चों कि आप पन्यवाद झाल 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 झाल